दोस्तों, अक्टूबर का मंथ है और मिड में हम पहुँच चुके हैं, लेकिन फिर भी अभी जो है वो ठंडी का एहसास सिर्फ़ रात को है, दिन में गर्मी है और तेज़ धूप भी है। ये देखिए, धान की फ़सल लगी हुई है बाजू में। तो दोस्तों, जब धूप पड़ती है तो साउथ डायरेक्शन से ठंड के समय में धूप पड़ती है। कुछ इस तरह से और देखेंगे कि अंदर की तरफ़ जो है वो जो सूरज का तापमान है वो जाता है तो उसे कम करने के लिए हम यहाँ पर कुछ बाँस सा इस तरह से मैनेजमेंट किए हैं, जहाँ पे हम कैंची के लोहे पे छोटे छोटे टुकड़े डाल के बाँस का और इस हरे हरे नेट को जो हम गर्मियों के दिनों में गीला करने के लिए, छत को गीला करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उस पर्दे को हम तीन फीट से साढ़े तीन फीट तक आगे ला कर रखे हैं, जितना आपका बाँस जो है वो निकल जाए। और उससे जो धूप है, जो वो देखिए अंदर की तरफ़ जो धूप जा रही है वो जा तो रही है, लेकिन उसका जो तापमान है वो काफ़ी कम है और जो ताव है वो बर्ड्स को नहीं पड़ रहे हैं। इस महीने में दोस्तों अब तक ठंड तो आ जानी चाहिए थी, पर अभी आई नहीं है तो उससे बर्ड को जो है वो धूप पड़ने से स्ट्रेस ज़्यादा होता है तो उस वजह से हमने कुछ इस तरह से मैनेजमेंट किया है। और अगर आप ऐसा मैनेजमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो इस हरे नेट को ही हाफ़ हाफ़ भी गिरा सकते हैं, दो से तीन फीट तक, जितनी वो धूप को रोक दे। लेकिन हमारे पास ये बाँस के टुकड़े थे तो इस हमने इस तरह से मैनेजमेंट कर दिया है अभी फ़िलहाल। तो ठंड के दिनों में दोस्तों रात में बहुत अच्छी ठंड है, लेकिन दिन में जो है वो उमस और तापमान जो है वो बढ़ा हुआ है। एक हफ़्ते का और इंतज़ार है, तब तक हमारे बर्ड भी बड़े हो जाएँगे तो उसके बाद जो है वो ठंड आने की संभावना है। तो कुछ एक हफ़्ते के लिए हमने इस तरह का मैनेजमेंट अभी कर दिया है। धन्यवाद दोस्तों।